यह मैंगर इसकी रीडिंग है जीरो से 10 मेगाओम तक इसकी रीडिंग है जिसका लाइन है यह ग्राउंड हा और यह आर्थ के बीच में अब जे मैंगर हमने चेक करना है यह ठीक है तो हम क्या करेंगे इसको फूर तारी थोड़ा से टच करेंगे ताकि इसको गुवाएंगे आप यह बेसिक आईडिया रहता है कि मोटर कैसे चक्कर नहीं है आमने इंस्टालेशन और मैंटेनिस में है है हमारे इक प्रोग्राम रहता है इसमें यह फिसकी तार ही है कि सारी वाइंडिंग है यह सारी सारी है तो अगर हमने चेक करना है कि इसकी मोटर की वाइंडिंग शार्ट नहीं है हम क्या करेंगे एक कोई भी रूप के साथ एक मैगर की वायर टॉप करेंगे और दूसी वायर बाड़ी के साथ टूप करना है और फोड़ा दूर रखना है अब इसमें देखें के इंसुलेशन कितन आप डार इंपव शार्ट सेथी वायंडिंग अब इनको चेक करना है बीच में ओपन तो नहीं है अगर ऑफन होगी इंदर इंसुलेशन दिखाएगा ठीक ना भी ओपन होगी तो यह स्वी लेगी नहीं क्योंकिमें मैक्सिमुम इंसुलेशन होगी अब देखो यह दोनों स साथ यहां दोनों को सही यहां जो क मतलब जो वाइंडिक क्या है फिर से हम वही काम करेंगे अशित अब ये देखो auxiliary winding open दिखा रहा है क्यों दिखा रहा है ये open क्यूंकि auxiliary winding में हमने capacitor join करना है उसके बाद में ही ये चलेगा ये ठीक है इस दोनों में पाद चल जाता है अब इसमें A1 और A2 में टच किया है क्योंकि ये A1 और A2 winding क्या है अब जब ये open है ये open है ये इस तो ये देखो इसमें बिल्कुल भी हिर रही नहीं है क्योंकि ये 10 mega home क्या आसपास है तो इसका मतलब ये observe winding क्या है open है और ये बश्करण करें मौटर की तो इसे चक करनी है में तो मैंन यही है कि अगर winding तुम्हारी बिल्कुल सही है तो उसमें mega तुम्हारा क्या शो करेगा बिल्कुल ऐसे शो करेगा ते जीरो के आसपास शो करेगा ये जब तुम्हारी कोई चीज ओपन है winding तो ये शोजी बार्फी ने हुआ है ता हुल्माराज करी है